सेक्सेशन इस प्रफर्टी प्रफर्टी आफ हम मेल हिंदू एकसेशन टूब प्रफर्टी इस अधोल है कि अग ऑब हार करती आप देखेर रूल आफ सेंट पड़ रहे है आप क्या पड़ रहे हैं रूल सेक्सेशन वह उत्तरा अधिकार के नियम में 1956 से पहले 1956 के पहले कौन सा रूल लागो होता था रूल आप सर्वाइबर से लागो होता था इंदू के मामले में उत्तर जीपता करना उनी सो चपन में आयटा है रूल आप सक्सेशन लेकर आया लेकिन हर ब्यट के समझ से अलग अ आप से इंटर्वीव में पूछेंगे बात कर रहे हैं रूल आप सक्सेशन उत्तरा अधिकार के नियम के पहले सुन लीजिए जो आप लिखे है इसको का है यह कुछन आपके रूल आप सक्सेशन हो सकता दो नहीं पूछा कि पिछले 12-13 में पूछा गया है रूल आप सक्स उसके उत्रादिकारियों में कैसे होगा बुले आपको सक्षेशन एक का जिक्र करना इनिस्टे इनिस्टे में बिना वसे वो जिसका नामसियत कर गया तो तो उसको ही मिलना है इसलेगे इनिस्टेट क्या तो तीन हो हिंदू सक्सेशन आयक्ट में तीन चीज़े दी गई है तीन अलग अलग चीज़ें सेक्षन से सेक्षन से उप्र उस प्रापर्टी के बारे में लागू होता है तो इस प्रापर्टी में को पासने प्रापर्टी में सेक्षन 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 का को पासनरी प्रापर्टी का सक्सेशन कैसे होगा तो रूल आप सक्सेशन है तो जैस बिसे में दिया गया है किसी हिंदु पुरूस के दियत होती है और 15 Mirror किस solar में जिए गया है किसी महिला कुट कि मैरे मेरे फिमैल हिंदू के भी सिम् Pokemon में में किर इसके मालिजी इफ तुमे ऊपरपर्टी है यह फिम Miguel की मदनाम्हाइए मैं आम से नाम से सिदद सम्झें बना हुआ है लखनों में तो प्रापल्टी ममी के नम प्रापल्टी माइन है या फॉङ बैंक का उने नहीं बना दिए गए तो विशो कैसे मिलेगा पोई तो कैसे मांत Lies किस्का बटेगा उत्ति ध का तो अब उसका रूल 15 और 16 रहा है 15 कि साफ से किसके साफ से डिवाइड होगा पंदर घर है तो उसके उत्तराविकारी कौन होंगे तो सेक्षन 15 में दिया गया है वह लागू होगा किसी मेल का है मेल कर बिनावसियत के दियत होती है कोई घर है कौई सोना चांदी को जीर है तो यह प्राप्रटी का कैसे भी होगा और सेक्षन किस में कौपासनरी प्रापर्टी और सब्सक्राइब सर्वाइबर्श डिया गया है प्रापर्टी नाम होगा ना चेवाले जो चेव ने जो प्रापर्टी है और जो होगा उसे प्राजकारियों में वह आठ पंद्रा के हैं सार होगा अगर पासनी प्रापर्टी नाम हो जाएगा लेकिन को पासनी प्रापर्टी अब पहले को पासनी प्रापर्टी होता था तो उसको अलग प्रोपीजिन रखना पड़ा तो यह तीन रूल है तो जैसे आपके एक्जाम में पूछा जा रहा है किसी हिंदू की अगर देत होती है पर निकालो यह देखे लिखा है ब्रीफली प्रापर्टी आप डिसीज हिंदू 15 मारका है एक हिंदू मिर्तक पुरुष की संपत के निर्वसियती उत्तरादिकार से संबन विद्में संचित में वेचना कीजिए क्या लिखा है हाई बहुत लंबा वह इसलिए ब्रीफली डिसकस करो ज्यादा जरूरत नहीं कि पूरा सब्सक्राइब है तो आप क्या करों जो यह उपर वाला है इसका इंट्रो लाइन इस सब के चाहें फीमेल का पूछा गया हो चाहें ऑच्छन यह वाला कामन रहेगा ना एक समय क्या होगा कामन रहेगा कि अगर आपके पास्टाइम है तो कामन रहेगा नहीं अगर आपके पास्टाइम नहीं सीधा सेक्शन 8-13 डिल्स रूल आपके साथ में डिफरेंट रूल आप सक्सेशन डिवालिशन और प्रापर्टी अगे अगे आपको पास्टाइम प्रापर्टी को पास्टाइम उसमें कैसे डिवाइड होगी से बात करता है और कोई हिंदू निर्वस्टति जिसकी दिए डाउट मेकिंग बी तो आठ से लेकर त्यारा तक्री बात की गई है आगे 15-16 से समन्दित है आप देखें तो 2006 में पूछा गाए 15 मार्क में ना डिसकस्टा बाइस ग्राउंड आदा प्रेटिशन डाइवोर्स पूर्स की संपत्य का उत्त्रा अधिकार पूर्सों के संपत्य का उत्त्रा अधिकार अधिकार अच्सेंट व्रपल्टी आफ में लिखे एक सेक्षण एट आफ़ रफाटि एक सेंट क्याकि जो उसके मेल हिंदु के जो उत्त्रा अधिकारियों की चार बर बता है जो सक्षेसर रहें उनको four class में डीवाइड किया यहां देखें किसी हिंदु की मेल हिंदु की देट होती है बिनावसियत के जैसे मिस्टर यह है इनकी एक प्रापलटी है इस प्रापलटी का वसियत नहीं करते हैं और इनकी मृत्य हो जाती है तो इनकी प्रापलटी का इनके उत्तरादिकारियों में कैसे बटेगी डिवाल कैसे होगी कैसे बटेगा तो section 8 कह रहा है सबसे पहले class first के में जाएगा जो class first में होगे पर्थम स्रेणी के उत्राधिकारियों में अब पर्थम स्रेणी के उत्राधिकारियों में कोई नहीं होगा तो class second में जाएगा किसमें जाएगा क्लास सिकेंड में क्लास सिकेंड में कोई नहीं होगा रिलेटिव तो एगनेट को जाएगा वोत्रेश को किसको जाएगा एगनेट को चला जाएगा अब इसमें भी नहीं कोई होगा तो फोर्थ देखा जाएगा कोगनेट बंधू को चला जाएगा अब बंधू में उपर इसमें कोई भी नहीं है तो फाइनली प्रापर्टी कहां चली जाएगी गौवर्मेंट को कहां चली जाएगी जो प्रापर्टी किसी की नहीं है वो प्रापर्टी किसकी है गौवर्मेंट इसी को नुजूल कहते हैं क्या कहते नुजूल लेंड जो है वह यह जो प्रापल्टी किसी की नहीं है वो किसकी है सरकार की उसी को सहार में नुजूल बोला जूब लेंड है नुजूल से सक्षिन नीस आप डिसकस्त पढ़ोगे तो उसमें आगा नुजूल लेंड क्या होती है जो किसी की नहीं होती है वो सरकार की होती है इसी को नुजूल लगा जाता है तो उसमें है यहां प्रापल्टी किसको जा रही है तो जो 2006 में जो कुश्चन पूशा गया इनिस्टेट आपको ऐसे ऐसे ही लिखना है कि सेक्षन एड जनर रूल आफ सक्षिन प्रवाइड इंड स्वाइण के मामले में सुप्त्राधिकार के सामानियम सेक्षन एड क्या बंदेख करता है प्रापल्टी कैसे बने जाेगी अब एक कि लास फ़स्ट में कौन आएगा क्लास इक होन आएगा पाइनली हम लोग देखेंगे इप्रापल्टी ग्यार्ट प्रापल्टीं आउड बढा लेगे तो पढ़ा लेंगे कि दोनों में अंतर क्या है कलिया तो समझना है तो सेक्षन और यह दोनों में रूलाव सक्सेशन ही लागू है उपास्त में प्रापर्टी पी रूलाव सक्सेशन के अनुसारी डिवाल वोगी जो जन्म राडर रूलाव सक्सेशन दिया गया है तो चलिए हैं यह आफ क्लास फस्ट एक पुरुस हिंदू ए जिसकी कब जे में संपत्य थ और यह जाया है बर्स तो इसी तरह से फुचेगी उत्राधिकारी कौन होगा तो सीधे अब एक और चीज आएगा पुरू एक जाम में सीधा क्लास फस्ट एक पूछ लेते हैं कि पर्थम स्रेणी के उत्राधिकारियों के बिस्ट लेक कीजिए इसका सब्स्ट प्रथम स्रे स्रेणी के लिस्ट आप लेकिन डिवाल एक और है इसके नीचे सब्सक्राधिकारियों की जो लिष्ट है वो क्रम आडर क्या होगा ना पीछे सट्यूल में दिया गया है क्रम क्या होगा लिखे अब देखिए यही याद करना है उसके लिए पहला दूस्ता याद होना चाहिए कि कौन है आप पहले कौन कौन आते ही सबसे पहले कौन आएगा सांस फिर डाटर और फिर वीडो अब सेक्शन नाइन जब हम लोग अभी पढ़ेंगे कि इसको कितना सिर्स मिलेगा आडर क्रम अगर यह जार जीवित थे आप देट टाइम आप चारू पाएंगे नहीं कि सन पाए सन रहेगा तो डाटर नहीं पाएगी इसल नहीं अब पांचवे नंबर पर तोन आएगा आप प्री डि सब्सक्राइब करें पूर मिल्टक जैसे यह पिताजी है इनका सन एक सवन है इसका सन एक एसटू है यह तो पिताजी का क्या है ग्रांड सन हे प्रेडिसीज मतलब क्या पूर्म जो इनका यह संगना कि इनकी इसकी मूर्तिव पिता के मुर्तिव से पहले हो गई प्रिता के मृतिव से पहले हो गई तब इसका जो जिए वित उता शेयर्ठ मिलता वह से यह नहीं होगा अगर यह हैं तो इसलिए परिवार के लिए कि अपना पच्चा हो इसे कि कोई भी हो जाए लड़का हो जाए लड़की हो जाए सब ठीक रहते हैं मैं सोचते हैं कि अगर नहीं होगा हुमारे कोई संतान नहीं होगी तो इस नहीं हुदिस कोई सब Regarding बच्चे हैं तो उसका कोई मतलब ही नहीं होता है तीक है इसके बाद तो इसको जाना है अगर प्रीडिसीज मतलब पूर मिर्टक जो सिर्स उसको मिलेगा वह है आप देखिए फिर एट नमबर पर डाटर आप प्रीडिस पूर मिर्टक पुत्री इसलिए सोचते हैं को इतना नमबर इने अपना लड़का है इस ठीक सीधा लड़के को ट्रांसफर करो नमबर कहां तक जाएगा फिर इसकी विड़ो विड़ो आफ प्रीडिसीज सथ पूर मिर्टक पुत्र की विद्वाइस की आप ये हो गया 9 जैन अब इहां इसका इसके लड़के उलड़की सब्सक अब इसके विड़ो आफ प्रीडिसीज संट पूर मिर्टक पुत्र के पूर मिर्टक पुत्र का पुत्र अब इसकी विड़ो आगए है विड़ो आफ प्रीडिसीज संट पूर मिर्टक पुत्र के पूर मिर्टक पुत्र की पुत्री अब इसकी विड़ो आगए है विड़ आफ प्रीडिसीशन पूर मिर्तक पूर मिर्तक पूर मिर्तक पूत्र की विधा अब रहे हैं यहां आ विडो अगर याद करेंगे 9 और 12 ग्राउंड पर 9 12 ग्राउंड पर क्या है और एक 3 ग्राउंड पर तीन पर क्या है वीडो आ रही है नहां रहे है वीडो आ रही है यार को कि इस पर और इस पर वीडो नहीं नमर्ब आरके तो नाइन नोट्वेल वीडो फिर अब इसके सन आफ सन आफ प्रीडिसीज डाटर आफ प्रेडिसीज डाटर पूर मिर्थक पुत्री के पूर मिर्थक पुत्री के पूत्र पूत्र आए अब तब सन आएगा ना सन आएगा तब डाटर आएगे डाटर आफ प्रेडिसीज डाटर आफ प्रेडिसीज डाटर पूर मिर्थक पुत्री के पूर मिर्थक 315 क्या आइगा? यह दो रखाव्टरः टरख्री से तं ऑरो इथिसेश्च यह डाटरः अ पुर्मटलट्ट वुट्र को कुध्तरी निय्ग दिथिसे नियगि डेटरअ दर दॉट्ट वुटु तरी नियर द् थो रहती सोनgebaut गर्धैनल्ट पुर्म तरर पुर्म्टल. अपत्र का पत्र, ये आप देखेः, 3 वीडो, 3 वीडो, 1 प्लस एक डाटर यहाँ, 1, एक डाटर यहाँ, 2, एक डाटर यहाँ, 3, एक डाटर यहाँ, 4, एक डाटर यहां 5 एक डाटर यहां 6 और एक डाटर यहां 7 किन्ने हो गए 7 टोटल किन्ने होए किन्ने हैं 11 11 जगह पर क्या है फीमेल है तो नीचे जवाब लिखो गया भी तो यह भी लिख लेना 7 यह 7 डाटर कर दो सेवन डाटर फिल्मी महिलाओं को अधिकार नहीं है सिर्फ मात जगहा पुरुस है इतने जगहा फिल्मी महिलाएं कमजोड है फिल्मी महिला कमजोड है प्रापर्टी में तो नोट कर लो पूरा